हेलो डिये सुजेंट्स कैसे आप सब आप सब का भला किछ संसें स्टडी में एक बार फिर से भुदब स्वागत है डिये सुजेंट्स जैसे कि आप जानते हैं कि मैं संस्कित की सभी वीडियो अप्लोड करता हूं और जो भी क्लासिस की सारी वक्षिट है आपकी मैथ हो इंग फिर सारांत कि अंदर ठीक है जैसाए कि आप जानते हैं जुच्छों उते हैं वह तीन प्रकार कि रोते हैं ठीक है पॉलिंग शब्द इस थे लिंग शब्द और न्फोड समुख्ट हमने पूलन शब्द के बारे में हो डिटेल में अच्ची से समझ¿ लिया है आज जो हम स स्चिरिलिंग शिल्वाद करने जा रहे हैं यह जो संस्कित में लिखा यह हिंदी में लिखा वैंने आपको अच्छे से बता दिया है ठीके आगे देखिये धिया सुझेंट जिन शब्लों कि अंतल में अकारांत के बारे में पड़विय का अम फिमियर में आखा आम वाला गार हो, तो वह क्या है स्थिलींग शब्द है, ठीक है आओ, देखते हैं कि इसमें और क्या चीज़ी है, सबसे पहले आप लेखें इतकाक्या याम बताने हैं, ठीक है तो तो देखिए, बताईए यह क्या दिखरा है आपको, यह है, दोला, दोला मने जूला, क्या है, जूला, अब मैं आपको बताओंगा भी कि आपको कोपीपर क्या नोट करना है, पहले इक एक बूर समझ दो, ठाहिए, और जिनको अगर सीदा ये करना है कि मुझे उतारना है, मु इसे मुझा आएगा और पूरी वीडियो जिए पता है जली बताओ यह क्या है हिंदी को संस्क्राइब का घटी का घडी फैरी गुट जल्दी कि यह क्या है चटका चटका मनें चडीया ठीक है और यह तली का स्टाली नहीं क्या थाली आप इसको प्लेट बिश यह प्लेड़ स आजा मनें बकरी ठीक है अच्छा यह क्या है गाइका तो गाइका को गाइका ही बोल दो आप ठीक है यह क्या है सिख्षी का मतलब अध्यापी का अच्छा बच्छो आप सब सब्सक्राइब एक बात करी देखो सब में आक रेंटा लग रहा है ना और जब हम एक बचल में पूलिंग पढा़रेस है वहाँ पर आगा रंदा लग रहा है यानि कि बड़े आसे आं तब ही तो हम कहा और वो से लिंग में ठीक है अब देखो इसके क्या बोल रहाएं जिन शब्दों के अंत में आ की धूनी आए वो सभी आकारांत कहलाते हैं और उपर लिखे हो जितने भी सब शब्द है वो कौन से है इस्त्रिलिंग कौन से है इस्त्रिलिंग ठीक है मतलब लड़की जैसे है महिला है वो सब क्या होता है इस्त्रिलिंग ठीक है घटिका चटका सालिका यह सब क्या है इस्त्रिलिंग है तो पहला वाला पार्ट से में आ पासे एक और आप कमेंड बोक्त निसींट है कि आपने कितने बता थे देजिए बताना चैक बता सब्धों कि आप इन्वी लिख सेकते हैं कि सर में जातर मैंने अनसर बता दिया थे ठीक है उसके लागा है पीपिलिका पीपिलिका का मतल़ हेता है चीन्टी क्या द noodle शावाष मज़ा अब जली से पसका नम क्या है कुए नाम किन्चि हम इसका मतलब है दो चक्री के मंसें चक्रत तो इसलिए से नाम होता है साइक ठीक है क्या होता है साइक थीक है अगला बता यह कहां उत्पिठी का मतलब भी ठीक है अगला बता यह क्या है, मक्षिका, मक्षिका मनें मक्खी, very good, ठीक है, चलो, आगे देखो, अब यह बताओ, चल्दी से बताओ, यह क्या अगनी पेटी का, ठीक है, इससे आग लाने के काम आती है न, इसके नाम के अगनी पेटी का, यानिके, माचीज, क्या, माचीज, हाना, अब यह बता है और फुटा भी बोल सकते हैं और यह कहा जाता है हिंदी में भी ठीक है चलो समद में आगे सबको अब आगे से को देखो इस लिंक का सारा एक साथ ही बता दिया आपको याद होगा हमने जब पुल्लिंग वाले कर रहे थे तो एक एक करके की चीज़ी की थी इसी वीडियो मे मतलब इसी वक्षिट में हमें वचन परिवरतन भी बता दिये कि अगर एक इस त्रिलिंग है मतलब एक अगर जैसे एक माचीस है एक मापी का है क्योंकि सब क्या स्थिलिंग है मतलब लड़की है ना तो तो अगर एक है तो आपको क्या लगाना बढ़िया से आम लगाना है क्या लगाना है बढ़िया से आम लगाना है लेकिन अगर दूवचन आएगा तो आपको एक ही मातरा लगा देनी है एक ही मातरा लगा देनी है और अगर बहुचन आएगा तो जो बढ़िया से आम उसके पीछे दो बिंदी लगा देनी है आपको यह याद रखना है ठीक है बने असे आमकर बिंदी नगा देंगे इसको बिंदी निहीं बोलते हैं संस्क्रित में विसारग क्या बोलते है खिए और धिकर ने पड़ा है तो रखो है घुत ंसनि 28 तुशंट और जो एक फ्च!!" थिक हो उसमेंग एक जने के लिए दीविचान दौ जनो के लिए दो से कारा कितने भी उचाए तीन हो चार पांच हो छे हुँ पांच आट नूं था सुझेखें आपब देखो जो बच्चे लास्ट में देखें इन वह देख लें आपको कोपे पर क्या करना है मैंने अलग से पेस पे करा हुआ है ताकि आपको समझने में उतारने में दिककत पैनी पांच अकारान और उस दो के तीनों चैना लेसे आप आपको से 5 चैनल लेकर पाइस में सकते क्वा टीक है वह को बढ़े आसे आम के बाद दो विसरग यान के बिंदी दो लगा देनी है अब देखो आंसर फड़ा पर जल दी से देखो बच्चो जो क्वेश्चन है वहां से आप उता लेना ठीक है पीछे करके देख लेना वीडियो को और यह आंसर कर रहा है देखो पहले उपर हैं डालना यह लिखना फृर यह आपको पाँच मैंने यहां लिख दित गो ठीक क्यों एक रोगहा थिस तरीकी से आपको पहला क्यों क्यों अच्छे से समझा दिया इसका है आंसर भी आपको दिखा दिया ठीक है पेजब पर इस लिए कई बच्चों को उतारने में समझने में प्रवल तो पूरा तो पहले का सी देखो कि मैं को दुबारा से क्वेशन दिखातों पहले का तो बच्चो पहले का कुई नब यह उतार रहे हैं जो आंसर बिखाए वह उतार दोसरा क्वेशन सब्दों को अपनी नोडबुक में अर्थ सहीत लिखे इनके मतलब लिखने हैं जैसे इसका अंसर देखो सारा ठीक है पहले हमीं कौन से देगा है दोब घटीका चटका स्थालिका आपको यसा भी पहले आगे पीछे लिख सकते हो लेकिन सारे लिखने है ठीक है चलो अब इसका आंसर देखो, समझातों मैंने दिया यह था, और आपने सारे आंसर भी जातर खुद ही बताया थे, है ना, तो बस देखो, सबसे पहले दोला, मतलब जूला, ठीक है, घटी का, मैंने घडी, चटका, चडिया, स्थाली का प्लेट, नो का नाओ, अजा बकरी, गाई का, गाई का शिक्षिका, अध्यापिका, ठीक है, तो आपको एक यह उतारना है, ठीक है, दूसरा आपको यह उतारना है, सबसे पहले ना, जब आप दूसरा आंसर लिखोगे, तो यह लाइन लिख देंगे, शब्द और उनके अर्थ, ठीक है, सबसे पहले आपको यह नोट करना है, ठी कि यह लिखने के बाद फिर आप यह बले लिखेंगे सारे ठीक है क्योंकि यहां पर दो पार्ट थे ना मैं आपको क्विश्चन दुबारा दिखाता हूं देखो हमें जो है यह दो पार्ट दे रखे थे सबसे पहले हमें यह उपर लिखे हुए थे यह सारे देख रहे हो ना उसके बाद हमें दुबारा यह दे रखे थे ठीक है ठीक है तो इस तरीके से हमें दोनों करने थे सबकी आर्थ लिखने थे समझ में आ गया एक बार दुबारा बता रहता हूं सबसे पहले आपको पहला कोशन यह करना है ठीक है और आपको कोई से भी जो है स्ट्रिलिंग के आकारंद वाले पांच जो हैं जो शब्द लिखने जो तीनों वचनों में होंगे तो इसका आंसर मैंने क्या दिखाया था आपको ठीक है यह वाला आंसर दिखाया था फिर उसके बाद दूसरे वाला जो था उसका मैंने आपको आंसर क्या दिखाया था दूसरे वाला कुश्चन ये था ठीक है ये उतार लेना फिर आंसर क्या दिखाया था मैंने आपको बताया था दूसरे वाले में फिससे पहले ये हैडिंग डाल देना ठीक है पहले जो है आप ये नोट करना ठीक है उसके बाद जो किया करो ठीक है वीडियो को लाइक करो तो मुझे सपोर्ट मिलेगा ठीक है और चैनल को सब्सक्राइब भी जूरु करना ठीक है तो यह सब्सक्राइब जो लाल बटन जो लाला लिखा रहा रहा है ग्योड में तो उसको आप प्रेश कर देंगे और बैल आइकन में ओल पर प्रेस्ट कर देना ताकि जब वीडियो बनाओ तो आपके बस आ जाए फिर आपको वीडियो ढूंड़ने नहीं पड़ेगी जब भी बनाओंगा आपके बस आ जाएगी ठीक है तो बच्चो बाए अपना पूरा ध्यान रखना ठैंक यू ठैंक यू फर वोचिंग लिस्न किरफुली अब याँ पूरा पूरा ध्यान रखना बाए बच्चो